दोस्तों टिक्टॉक एक ऐसा प्लेटफॉर्म है अगर ये इंडिया में बैन ना होता तो आज सारी छप्री सेलिब्रिटी बने होते लेकिन आज हम आपको एक ऐसी सक्से मिलाने जा रहे हैं जिनके वीडियोस देखकर आप भी अपने जिन्दगी की प्रॉब्लम्स को बड़ में सौट फर्म कमेडी वीडियो बनाने लगा अगस्त 2021 में खावी लम ने एक इंटर्वी में बताया था कि मुझे बचपन सही लोगों को इंटर्टैन कराने का काफी सौक है और मैं टिक्टॉक का आबारी हूँ जिसने मेरे इस टेलन को पूरी दुनिया तक पहुचाया औ और आली में 22 वर्यची खावी लम दुनिया में सबसे अधिक जाने माने टिक्टॉक क्रियेटर बन चुके है और अब वो टिक्टॉक की बास्षा बन चुके है दूस्तों सफोच करूं अगर टिक्टॉक इंडिया में बैन नहोता तो आप मैंसे कितनी लोग टिक्टॉकर ब